नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबों का गाइस आज के सेशन में कंपटीशन कम्युनिटी पर स्वागत करता हूं। आज के सेशन में गाइस बात करने वाले एक बहुत ही अद्भुत, एक खूबसूरत सा टॉपिक है, बेमिसाल टॉपिक, जिसका नाम होगा Remainder theorem part 1, यानी हिंदी में बोले तो शेषफल प्रमेय भाग 1। ठीक है, तो इसके कई पार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे और ये वही टॉपिक्स है जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन ना पूछे तो उसको चैन ना आएगा। किसी भी एग्जाम को उठा लो, या किसी स्टेट लेवल को उठा लो, या तो SSC को उठा लो, या तो रेलवे को उठा लो मेरे दोस्त, ये वही टॉपिक है, यहां से क्वेश्चन बनना 118% जीएसटी के साथ आना तय है। समय है कि नहीं? तो चलिए शुरू करते हैं, बेहद आसान टॉपिक बना देंगे इसको हम लोग, एक बिल्कुल बेसिक से। मैं ये मान रहा हूं कि अगर तुम कभी नहीं पढ़े हो, पहली बार सुन रहे हो, कोई बात नहीं है, मैं आपको सिखाने का जज्बा रखता हूं। ठीक है, आ जाओ, आसान भाषा में शुरुआत करते हैं। तुम लोगों ने शेषफल का नाम कई बार सुना होगा, रिमाइंडर का नाम कई बार सुना होगा। आइए बात करते हैं सर, रिमाइंडर कब प्राप्त होती है और कितने तरह के रिमाइंडर प्राप्त होती है। अभी तक आपने ये पता था सर रिमाइंडर होती है, सर रिमाइंडर के टाइप तो तुम्हें पता नहीं था। चलो शुरू करें क्या? तो जल्दी से अपने मेमोरी कार्ड में छाप लो Remainder theorem part 1। ये रहा अगला कॉन्सेप्ट, और इसके कॉन्सेप्ट में हम आज क्या क्या डिस्कस करेंगे देख लो। इस पूरे, पूरे एक घंटे के जो भी वीडियो होंगे, क्या क्या इस पूरे लेक्चर में पढ़ेंगे, इस बात को पहले जान लो। ठीक है, अच्छा एक और बात सुन लीजिएगा मेरी बात। आप में से बहुत सारे एस्पायरेंट हैं, 14-15 मिनट तक आपको ये यूट्यूब पर वीडियो दिखाई देगा, उसके बाद क्या होगा समझ लो मेरी बात। ये वीडियो आपके लिए कोई चार्जेज नहीं लिया जाएगा। 15 मिनट के बाद ऑटोमेटिक ये वीडियो कहाँ चला जाएगा, आपका एप्लीकेशन पे चला जाएगा। तो आप कंपटीशन कम्युनिटी के एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और वहां पे जाकर खुद को इनरोल करके वहां पे पूरी वीडियो देख सकते हैं, एक भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। तो ये अपने आप अपने दोस्तों को बता देना गाइस, पूरी तरह से सब कुछ फ्री होगा, लेकिन ये कंपटीशन कम्युनिटी के एप्लीकेशन पे होगा, 15 मिनट आपको यूट्यूब पे दिखाई देगा, समझा कि नहीं? तो ये बहुत ज्यादा चैलेंज नहीं है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, कोई चार्जेस देना नहीं पड़ेगा, घबराओ मत, कोई ये मत बोलना आधा वीडियो क्यों डाल रहे हो, भैया पूरा वीडियो होगा, समझा कि नहीं? चलो अब देखो इस आज के पूरे इस एपिसोड में क्या क्या बात करने वाले हैं भैया, कॉन्सेप्ट ऑफ Remainder theorem के बारे में बताएंगे। अब आपको क्या बताने वाले सुनो, कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव रिमाइंडर क्या होती है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे एकदम खूबसूरत अंदाज में। ठीक है सर, ये मॉडुलरिटी का कॉन्सेप्ट क्या होता है बता देंगे हम, बोले ठीक है। टोसेंट मेथड को जानेंगे और यूज ऑफ नेगेटिव रिमाइंडर क्या होता है पूरे बेहतरीन तरीके से सारी बातें सीखेंगे। इसके अलावा जब आज की सेशन में क्या बताने वाला हूं थोड़ा देख लेते हैं। इस कॉन्सेप्ट पे एक बेहतरीन सवाल बनती है, आपको पता है गाइस, मेंस में मेंस की पोर्शन की अगर बात करते हैं तो इस कॉन्सेप्ट पे सवाल बनते हैं जो आज के सेशन का एक पार्ट होने वाला है। देख लो क्या क्या है, देख लीजिए फटाफट से। ठीक है, तो इन तमाम थ्योरी पे सवाल बनाएंगे। आइए हम शुरुआत करते हैं बिल्कुल बेसिक से। ये मानता हूं कि तुम कभी भी रिमाइंडर तो पढ़े ही नहीं हो, पहली बार तुम कलम पकड़ के रिमाइंडर का नाम लेना सीख रहे हो। ठीक है, चलो आ जाओ। अगर मैं आपसे एक बात बोलूं, बोले क्या सर बता दो, हमने बोला कि एक नंबर है 65 है क्या? हाँ, हम बोले इसको 7 से भाग दो। हम बोले एक नंबर को 65 को अगर तुम 7 से भाग दे रहे हो तो भाग देने का क्या मतलब होता है, पहले बताओ। भाग देने का है, समझ में आता है? हम बोले हाँ सच बता रहे। भाग देने का ये मतलब है कि पहले भाग देके दिखाता हूँ। 7 से भाग देंगे किसको? 65 को, ठीक है। किसको देंगे हम लोग? 65 को। देखिए कैसे भाग दे रहे हैं, 65 को दे रहे हैं, कितना बार में जाएगा बोलो सर? सात नौ जाएगा, नौ बार में जाएगा, तिरसठ सिक्सटी थ्री बच कितना गया देखो, रिमाइंडर बच गया कितना, दो। अब यहाँ पर यह बात समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि सर सेवन से अगर आप 65 को भाग दे रहे हो, इसका मतलब है कि मान के चलो कि टोटल एक ग्रुप है, क्या है कि ग्रुप, कितने लोग का सर? पैंसठ लोग का एक ग्रुप है। और सात से भाग देने का मतलब है समझिए सात सात लोगों का ग्रुप तैयार कर रहे हो आप। टोटल आपके पास कितने लोग हैं? 65, और सात सात लोगों का ग्रुप बना रहे हैं। तो सर इस तरह से कितने ग्रुप बन गए? सर हमारा तो नौ ग्रुप बन गए। हम बोले वेरी गुड, नौ ग्रुप बना लिए। हम बोले हाँ। अब सर नौ ग्रुप बनाने के बाद कितने लोग बच गए? सर ये दो लोग तो हमारा बच गया, इसी को बोलते हैं हम लोग रिमाइंडर। लेकिन एक बात बताऊं क्या, हम बोले सर जो बच गया उसको रिमाइंडर बोलते हैं। हम बोले हाँ। अच्छा सुनो, नौ ग्रुप तो बना लिए, अगर आप दसवां ग्रुप बनाना चाहते तो क्या है? अरे सर दसवां ग्रुप बनने बनाने के लिए जानते हैं सर हमारे पास जानते हो नौ लोग, ये कितना सात लोग चाहिए, अभी दो दो ये लोग बचा हुआ है, मतलब पांच लोग हमको और चाहिए, मतलब पांच लोग का कमी पड़ रहा है। हम दसवां ग्रुप तो बना देंगे लेकिन हमारे पास सात लोग तो नहीं है, हमारे पास दो ही लोग हैं, मतलब क्या है सर पांच लोग का कमी पड़ रहा है। तो पांच लोग का कमी पड़ गया, उसको हम लोग दिखाते हैं माइनस पांच से, याद रखिएगा। और इसी माइनस पांच को बोलते हो नेगेटिव रिमाइंडर। तो याद रखना मेरे भाई, इसको क्या बोलते हैं हम लोग? नेगेटिव है ना रिमाइंडर, ऋणात्मक शेषफल, समझा कि नहीं? ऋणात्मक शेषफल क्या था, बात समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ सर सबको समझ में आ गया। तो याद रखिए आज के बाद तुम कोई भी नंबर को डिवाइड करते हो वहां पे हमेशा वो हमेशा दो रिमाइंडर दिखाई देता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। बात समझा क्या? हाँ सर ये नेगेटिव रिमाइंडर तो आंसर में दिखाई नहीं देता। हम बोले हाँ, कोई भी क्वेश्चन बनाओगे नेगेटिव रिमाइंडर तुमको किसी भी ऑप्शन में दिखाई नहीं पड़ेगा। तो फिर पढ़ क्यों रहे सर? हम बोले सुनो, अगर नेगेटिव रिमाइंडर आ जाएगा तो क्या करेंगे, इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर लेंगे। सर कैसे करते हैं? हम बोले बता रहे हैं, सुनो आप ध्यान से। ये माइनस पांच है, हम बोले हाँ, इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना, हम बोले हाँ। हम बोले एक ही काम करना, जिस नंबर से इसको भाग दे रहे हो उसको इसमें जोड़ दो। हम बोले किससे भाग दे रहे हैं? सर सेवन से भाग दे रहे हैं। हम बोले सात इसमें जोड़ दो, तो सात जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दो। तो कोई पॉजिटिव रिमाइंडर के बराबर आ गया कि नहीं आ गया? तो याद रखना भैया नेगेटिव रिमाइंडर आएगा आंसर में, लेकिन उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना कैसे, जिस नंबर से भाग दे रहे हैं उसी को उसमें जोड़ दो, ठीक है। तो आज पहला क्लास में काफी बेसिक से बातें करेंगे, क्योंकि ये वो चैप्टर है जहाँ पे हर एक एग्जाम से सवाल बनती है। तो पहले बेसिक्स, फिर इमीडिएट थोड़ा थोड़ा मॉडरेट लेवल करूंगा, फिर डिफिकल्ट लेवल में तो है ना बेहतरीन जाके इवन आपको कैट लेवल के सवाल भी करा दूंगा, टेंशन तुम लोग लेने की जरूरत नहीं है, लेवल में कभी घबराएगा मत, ठीक है। ठीक है सर, ये बात समझ आ गया? हम बोले हाँ चलो अब मैं ये बात को समझा दी। हम बोले हाँ सर, अब एक छोटी सी और बात समझा दें क्या? हम बोले क्या? यहाँ पे एक बात और समझाने का प्रयास में अगर करूँ तो समझो।
जिस नंबर से भाग देते हैं ना उसको बोलते हैं डिवाइजर। क्या बोलते हैं हम लोग? डिवाइजर। हिंदी में इसको बोलते हैं भाजक। क्या बोलते हैं दोस्त को? भाजक बोलते हैं, ठीक है। आओ सर, ये बीच वाला क्या बोलते हैं? बोले इसको बोलते हैं हम लोग डिविडेंड, ठीक है सर। हाँ बोले ठीक है, डिविडेंड। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं सर? इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग भाज्य, समझा सर। ये जो नौ था ना सर, इस नौ को क्या बोलेंगे हम लोग? इस नाइन को बोलते हैं हम लोग कोसेंट, यानी भागफल। याद है कि नहीं तुमको? हम बोले ठीक है सर। इसको बोलते हैं हम लोग कोसेंट, मतलब क्या हो गया दोस्त सर? इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग भागफल। हम लोग लिख देते क्या दिक्कत है, तुम टेंशन मत लो, हम लिख देंगे सर। इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग भागफल, बात समझा क्या? और इसको बोलते हैं रिमाइंडर, इसको हिंदी में बोलते हैं सर हम लोग शेषफल, ठीक है, शेषफल। आप समझना, अभी एक बात आप लोग बचपन से सीखे थे, आज मैं फिर से आपको रिकैप करा देता हूँ। क्या कि सर अगर ये डिविडेंड चाहिए, बीच वाला चाहिए ना, तो हम निकाल सकते हैं। कैसे सर? इस सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई कर दो और ये दो को जोड़ दो, तो सर इसका मतलब क्या होगा? डिवाइजर इंटू क्या, क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर, तो बराबर डिविडेंड निकल जाएगा। ये काफी महत्वपूर्ण थ्योरी है। हम बोले ठीक है आ जाओ। तो इसको यहाँ पे मैं आपको क्या कर रहा हूँ, देखो स्टार बना के लिख दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। तो आइए बात कर लेते हैं, उस बात को मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है ना, लिख दे रहा हूँ भाई, सबको इसको छाप लेना अच्छे से, इसको कई जगह इस्तेमाल करेंगे हम लोग। क्या सर डिविडेंड बराबर क्या होगा? हिंदी में लिख दूंगा, टेंशन मत लो सर। डिविडेंड बराबर होगा डिवाइजर, हम बोले वेरी गुड, इनटू क्वोशेंट हो जाएगा, ठीक है, ठीक है सर, और हो जाएगा प्लस में क्या, रिमाइंडर, ठीक है, प्लस में हो जाएगा क्या, रिमाइंडर मतलब शेषफल, ठीक है। इसको हम लोग अच्छे से पहले एक बार हिंदी में भी लिख करके तुम्हें दिखा देता हूँ, ठीक है ना। चलिए सर हिंदी में क्या हो जाएगा, हम बोले हिंदी में लिख देते हैं, आ जाओ। इसको क्या बोलते थे, भाज्य। क्या बोलते थे इसको हम लोग सर? इसको हम लोग बोलते थे भाज्य। सर भाज्य बराबर क्या होगा? हम बोले भाज्य बराबर होगा क्या, देखो यहाँ पे भाजक, ठीक है सर, ये भाजक गुण है क्या, भागफल सर, भागफल और प्लस में क्या कर देंगे हम लोग, शेषफल, प्लस हो जाएगा हमारा शेषफल, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये बात आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है भैया। ये पूरा कॉन्सेप्ट का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, एक छोटी सी कॉन्सेप्ट है, इस पर हम लोग काफी सवालें करेंगे और आमतौर पर इसको हम लोग एलसीएम एचसीएफ में भी इस्तेमाल करने वाले हैं। तो एक इंपॉर्टेंट पोर्शन था, ठीक है। तो इस फॉर्मूले के साथ आइए हम बिल्कुल बेसिक से करना शुरू करते हैं। बात है क्या करना शुरू करेंगे देखते हैं। आज के क्लास में बहुत ही एकदम लॉलीपॉप टाइप का कॉन्सेप्ट बताऊंगा और उस कॉन्सेप्ट की एप्लीकेशन के माध्यम से मैं उस पर एकदम थोड़ा सा आपकी कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करके ले जाऊंगा। हाँ, इसके थोड़ा सा मॉडरेट लेवल आएंगे तो काफी कुछ मेहनत करनी पड़ेगी आपको भी, और है ना, और कोशिश करो टेंशन ले लो, इससे बाहर जितना पढ़ा दूंगा, कोई भी एग्जाम इवन आज से पांच साल बाद सीजीएल अपन लेवल बढ़ा भी देगा तो भी वहां तक नहीं पहुंच पाएगा जितना तक तुमको पहुंचा दूंगा। ये मैं चैलेंज करता हूं तुमको, ठीक है। या दो हज़ार सत्रह के इतिहास में सबसे टफ पेपर आया था सत्रह में, अभी तो सीजीएल में देख लेना, उसको भी बना लेना तो सब बन जाएगा, ठीक। चलो ये थ्योरी को क्या कर सकते हैं हम लोग, नोट कर लेंगे। अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल नहीं, पहले कुछ थोड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताऊंगा। हम बोले हाँ ठीक है। हम बोले अगर डायरेक्ट कॉन्सेप्ट लिख दूंगा या डायरेक्ट फार्मूला लिख दूंगा तुम्हें लगेगा कि सर ये आता कहाँ से, थोड़ा सा हमें भी फील कराओ ना। और ये एग्जाम में याद रखिएगा, जब तक कॉन्सेप्ट को फील नहीं करोगे ना तब तक नए सवाल को आप टैकल नहीं कर पाओगे पेपर में। तो मैं कोशिश करूंगा कि आज हम लोग फील करें, समझा कि नहीं। चल जाओ आ जाओ। आप मुझे बताओगे x प्लस ए को अगर x से, अरे क्या हुआ भैया, काहे भाग रहे हो, इधर आओ, हाँ, काहे भाग रहा है, आ जाओ।
अगर हम इसको x, अगर मान लो बाबू x प्लस ए को x से भाग देंगे तो क्या होगा? अरे सर देखो ये x से भाग देंगे तो x x तो कट जाएगा, है ना, कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा? हम बोले हाँ सर कट जाएगा, और a तो बच जाएगा सर, a तो x से नहीं कटेगा, वेरी गुड। तो सर यहाँ से रिमाइंडर क्या हो जाएगा? हम बोले क्या बचेगा? शेषफल बचेगा a। हम बोले वेरी गुड, आ जाओ पहला बात हमारे समझ में आ गया। हम बोले हाँ। और दूसरा बात समझो ध्यान से, हम बोले क्या समझाओगे दूसरा? हम बोले देखो इधर, ठीक है, दूसरा बात समझते हैं। दूसरा ये समझेंगे हम लोग कि x प्लस ए का होल स्क्वायर करके दिखाओ क्या? हाँ सर होल स्क्वायर करके दिखाओ अपॉन x। जब इसको a प्लस बी का होल स्क्वायर ब्रेक करो तो क्या क्या ब्रेक होगा देख लो एक बार। सर ये हो जाएगा क्या, ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, मतलब बी के जगह पे ए है तो इसको लिख लो plus two A x divide by क्या ए होगा। हम बोले देखो ऊपर में जहां जहां x का मल्टीप्लीकेशन है वो तो भाई जीरो देने वाला है, क्योंकि वहां पे x अगर अवेलेबल है मतलब पूरा पूरा कटेगा। तो अगर यहाँ पे आप नजर डालोगे तो आप देख लो कि यहाँ पर तो रिमाइंडर जीरो दे देगा कि पूरा पूरा कट जाएगा, यहाँ पर भी तो x है तो यहाँ भी रिमाइंडर जीरो देगा। फाइनली बचा क्या a square, zero plus zero plus a square का मतलब सर फाइनली रिमाइंडर हमारा क्या बच गया, हम बोले ए स्क्वायर बच गया। हम बोले जो बोलना चाह रहे हैं तो फील तो तुम अभी भी कर सकता है, लेकिन तुमको एक और हम चाहते थोड़ा स्टेप ले करके फील कराएं तो मजा अलग है भैया, आ जाओ अलग मजा है। बोले अच्छा क्या बताओ तो, बोले वो देखो यहाँ पे x प्लस ए का क्या सर होल क्यूब और डिवाइड बाय क्या करना है x। ध्यान सुन लो करना क्या है सर, इसको ब्रेक कर लो। हम बोले हाँ ए प्लस बी का होल क्यूब तुम्हें आता है कि नहीं आता, जल्दी से बता दो। हाँ सर आता है। हम बोले चलो ब्रेक कर लेते हैं। ये x cube plus a cube है ना, a cube plus b cube formula पढ़ना, ठीक है। Three x square a plus three x a square, और अगर इसको डिवाइड करना किससे सर x से, तो हम बोले सारे टर्म जीरो देगा रिमाइंडर जिसमें x अवेलेबल है। ये अलग बात है कि इसमें दो x है या तीन x है, उससे क्या मतलब, अगर एक भी x अवेलेबल है मतलब वहां से रिमाइंडर तुमको जीरो मिलने वाली है, ठीक है भाई। आ जाओ, आ जाओ इधर, ये टर्म रिमाइंडर कितना दे रहा है जीरो, देख लो यहाँ भी x है तो यहाँ भी रिमाइंडर कितना आ जाएगा जीरो, यहाँ भी x है तो रिमाइंडर तो जीरो देने वाला है, तो फाइनली रिमाइंडर क्या बच गया सर, रिमाइंडर बच गया r बराबर ए क्यूब। हम बोले हम जो बोलना चाह रहे हैं तुम्हें लगता है फील हो गया होगा सर, कैसे हो गया होगा बता रहा हूँ सुन लो। यहाँ पर नहीं कुछ था तो पावर कितना था वन, तो अगर x plus a upon x power one है तो सीधा सीधा a का पावर कितना हो जाएगा, देखो वन हो गया। अगर यहाँ पे x प्लस ए का पावर अगर टू है तो यहाँ सीधा सीधा एक ए का देख लो, यहाँ पे a का रिमाइंडर क्या हो गया पावर टू बच गया। अगर यहाँ पे पावर थ्री है तो a का रिमाइंडर कितना हो गया थ्री। अगर यहीं पे आपको ये बोलना कि अगर रिमाइंडर अगर a मतलब जो भी पावर अगर थ्री ना होकर अगर n होगा तो क्या होगा sir, a to the power n बचेगा, समझा कि नहीं, वेरी गुड। आ जाओ आ जाओ बता रहे तुमको लोगों को, ठीक है। X प्लस ए का पावर है ना n अपॉन क्या हो जाएगा x, तो सर यहाँ सीधा सीधा बोलिए सर रिमाइंडर क्या हो जाएगा sir, a to the power क्या हो जाएगा n हो जाएगा, क्या बोलो रिमाइंडर हो जाएगा, बात समझा कि नहीं। तो ये हो जाएगा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। हम बोले हाँ सर। अच्छा बाबू बताओ तो सर यहाँ पर x प्लस ए था तो बार बार a आ रहा था, हम बोले अगर a के जगह पर दो आएगा तो सर बार बार दो आएगा, हम बोले वेरी गुड सर। अगर a के जगह पर मान लो ए के जगह पर बाबू अगर मान लो कि अगर फाइव रहा तो फाइव होगा सर, वन रहा तो वन होगा। तो एक बार आपको मैं अगला कौन सा वहीं पे आपको लेके मैं जाना चाह रहा हूँ, समझिए ध्यान से। यहाँ पे देखिए फटाफट से, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट जो बात हम पढ़ाने वाले थे यही बात है, वो यही बात है, आपको देख समझ में आ जाएगा। हम बोले अगर x प्लस वन रहा और पावर अगर n रहा तो अपन n, तो आप x होगा तो आप बोल दोगे सर यहाँ पे रिमाइंडर क्या बचने वाला है, सर रिमाइंडर ए वन बचेगा और वन का पावर अगर n होगी तो रिमाइंडर वन ही होने वाला है। बात समझा कि नहीं? तो सर रिमाइंडर क्या हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा। ये बात सबको समझ में आ गया कि नहीं बताओ? उम्मीद करते हैं यहाँ तक सब कुछ क्लियर रही होगी। आ जाओ, अब तुम्हारा जो है ना समझ लो तुम, अब तुम जो गलती करने वाले हो अभी कराता हूं तुमसे, रुक जाओ, अभी गलत कराता हूं तुमसे। X माइनस वन का पावर अगर है ना n रहेगा और अपन n रहेगा तब तुम बोलेगा सर यहां से रिमाइंडर जो होने वाला है ये माइनस का वन का पावर क्या होने वाला है बोलो, n होने वाला है, ठीक है सर। माइनस, अब यहाँ रुक जाओ बाबा, रुक जाओ, रुक जाओ, बताओ क्यों, बताओ रुको। देखो अभी कैसे गड़बड़ होता है, माइनस वन जब रहता है ना तो पावर अगर स्क्वायर रहेगा ना तो प्लस का वन देगा, लेकिन माइनस वन का थोड़ा क्यूब करके देखो ना तो माइनस वन दे देगा। मतलब समझा, माइनस वन के केस में अगर पावर अगर ऑड रहा तो नेगेटिव मान देती है, और अगर पावर इवन रहा मेरे दोस्त तो पॉजिटिव मान देती है, पॉजिटिव। तो सर इसका मतलब तो गड़बड़ चल रहा है, और एन पर तुम कमेंट कर भी नहीं सकता है, ये एन पॉजिटिव है या नेगेटिव है, इवन है या ऑड है, उस पर कमेंट तुम कर पाओगे अभी नहीं। इसका मतलब बेटा दो केस बना लेना, नहीं तो लिपटा देगा। प्लस में तो सोचना ही मत। अरे भैया प्लस वन का अगर प्लस वन है यहाँ तो भैया उसका पावर ऑड हो, उसका पावर इवन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, समझा क्या? लेकिन माइनस रहेगा तो भैया फर्क तो पड़ेगा। तो हम बोले बबुआ आ जाओ, दो केस बनाते हैं तुमको यहाँ से हम दो केस, इसका केस वन समझो कि रिमाइंडर ऐसा समझिएगा कि रिमाइंडर अगर यहाँ पर कब, देखो यहाँ पे अगर ये रिमाइंडर वन होगा कब होगा, ये वन कब हो सकता है, जब एन क्या होगा तुम्हारा सर, एन हो जाएगा हमारा इवन, इवन नंबर अगर रहा तो सर स्वाभाविक है हमारा डायरेक्ट रिमाइंडर क्या मिलने वाला बताओ सर, ये माइनस वन मतलब प्लस वन हो जाएगा, स्क्वायर करो तो प्लस। यहाँ पे बताओगे हम बोले क्या सर रिमाइंडर माइनस वन मिलने वाला है, बोले वेरी गुड, लेकिन याद रखना माइनस में कोई आंसर होता नहीं है। तो सर माइनस आएगा तुम क्या करेंगे, हम बोले इसको चेंज करोगे भैया, चेंज करना पड़ेगा। हम बोले अच्छा क्या करना पड़ेगा, चेंज कैसे करेंगे सर, हम बोले माइनस वन तो ठीक है, जिससे भाग देते थे उसको जोड़ने के लिए बोले थे हम, तो ये हो जाएगा तेरा रिमाइंडर फाइनल। लेकिन ये कब, ये एन जब जब क्या होगा भैया ऑड नंबर होगा, जब ऑड नंबर होगा तो ये बात याद रखिएगा कि आपका ये कंडीशन बनने वाला। तो ये दोनों ओवरऑल इतना ही बताना चाह रहे हैं, ये सबसे बात यही था इंपॉर्टेंट। अगर ये समझ गए तो मुझे लगता है कि अब जब तक इस तरह के कॉन्सेप्ट पर कितने सवाल बने हैं और इसको हम किस तरीके से हैंडल करेंगे। X plus one power n upon x या x minus one to the power n upon x पे कितने टाइप के सवाल बन सकते हैं, और अगर कोई सवाल इस पे नहीं बनेगा तब उसको कैसे बनाएंगे, ये भी एक बड़ा मुद्दा है। आइए देखते हैं कि कितने सवाल बन सकते हैं, ठीक है। जल्दी से फटाफट, सबसे इंपॉर्टेंट यही कॉन्सेप्ट चाहते हैं हम डायरेक्ट बोल देते लेकिन नहीं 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 तो अंदर से फील तुम नहीं कर पाता। अब हम सीधे से रुख करेंगे कहाँ पे, सवालों की, ठीक है।